खोवा और मावा की रेसिपी आपके शेयर करेंगे आईए चलिए स्टार्ट करते हैं यह मिल्क पॉडर मिल्क ऑईल ऑईल डालेंगे पहले उसके बाद में मिल्क डालेंगे मिल्क पॉडर डालेंगे सची थरह मिक्स करेंगे देखिए अच्छे से चलाएंगे देखिए कितने अच्छा मावा रेडी हो रहा है आप भी ट्राइए करें आपको कैसा लगा कमेंट में बताएं प्लीज मेरे चैनल को लाइक किरे शेयर करें सिस्क्राइब करें डियर जिन्दगी मेरे चैनल का नाम है डियर जिन्दगी अब इसे निकाल देंगे और इसे निकालने के बाद इसे चार से पांच मिनट इसे छोड़ देंगे जिए थोड़ा सा को हाट है कोल्ड हो जाएगा तो बिल्कुल अच्छा लगेगा आप उसे देखी देख सकते आप थेंक यू मेरे वीडियो को देखने के लिए